अब हम Motivation से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट थियरीज के बारे में बात करेंगे। जो सबसे प्रैक्टिकल है, सिंपलेस्ट है और ईजीएस्ट टू अंडरस्टैंड है, वो शायद अब्राहम मास्लो का Hierarchy of Human Needs है। अब हमें ह्यूमन नीड्स के बारे में क्यों बात करनी है? प्रीवियस स्लाइड में जब हम Motivation साइकिल के बारे में बात कर रहे थे तो हमने देखा कि Motivation एक नीड से शुरू होता है। तो अगर हम ह्यूमन नीड्स के बारे में जान लेंगे तो हम ये भी जान लेंगे कि Motivation किस तरह से काम करता है। तो मैस्लो बोलते हैं कि नीड्स जो है वो थ्री कैटेगरीज के होते हैं, Basic Needs, Psychological Needs और Self-fulfilment needs. अगर ये सारे नीड्स को हम एक पिरामिड में डालते हैं तो लोएस्ट लेवल, जो सबसे बेसिक लेवल है, वो है Physiological Needs, जैसे कि फूड, water, warmth, rest. अगर आपको भूख लगता है तो फूड चाहिए, प्यास लगता है पानी चाहिए, ठंड लग रही है warmth चाहिए, और आप बहुत ही टायर्ड हो तो rest चाहिए। तो ये सबसे Basic Needs होते हैं जो किसी भी व्यक्ति को मोटिवेट करते हैं। और कोई भी हायर लेवल नीड के बारे में सोचने से पहले हमारे ये Physiological Needs जो है वो फुलफिल होना चाहिए। अब अगर आपके Physiological Needs फुलफिल हो गए तो आप next level of basic needs के बारे में सोच सकते हो, जो कि security और safety है, राइट। अगर आपके सारे Basic Needs फुलफिल हो गए हैं तो आप Psychological Needs के बारे में सोचते हो। जब एक बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है, टीनेजर बन जाता है या फिर एक यंग अडल्ट बन जाता है, तो आप देख सकते हैं कि वो बच्चा जो है वो friends चाहता है, राइट, और वो रिलेशनशिप्स के बारे में सोच रहा है। और थोड़ा और बड़ा हो जाता है तो उसे Intimate relationships भी चाहिए। तो ये Belongingness और love needs होते हैं। और बच्चा थोड़ा और बड़ा हो जाता है और अडल्ट हो जाता है तो अब वो काम करना शुरू कर देता है, तो अब वो Esteem needs की तरफ पहुंच जाता है। Esteem needs में आपको कैरियर में कुछ अचीव करना है, कुछ अकम्प्लिश करना है, आप चाहते हैं कि दूसरे लोग आपको रिस्पेक्ट करें, राइट, आप prestige के बारे में सोच रहे हो। तो ये Esteem needs, Belongingness और love needs जो है वो Psychological Needs होते हैं। और अगर आपके Esteem needs भी फुलफिल हो गए तो आप फिर नेक्स्ट लेवल पहुंच जाते हो, that is self-actualization. अब self-actualization में आप स्पिरिचुअलिटी के बारे में सोच रहे हो, आप अपना potential को एक्सप्लोर करने के बारे में सोच रहे हो, आप अपने creative एबिलिटीज़ को एक्सप्लोर करने के बारे में सोच रहे हो, तो ये बहुत ही हाई लेवल नीड्स होते हैं। और ज़्यादातर जो लोग Esteem needs पार कर चुके हैं, यानी कि जो ज़िंदगी में कुछ अकम्प्लिश कर चुके हैं, वो self-actualization के बारे में ज़्यादा सोचते हैं। तो इस तरह से सबसे पहले हमें Physiological Needs, Safety needs जो कि Basic Needs है वो फुलफिल करने होते हैं। उसके बाद हम Psychological Needs के बारे में सोचते हैं और हाईएस्ट लेवल में हम Self-fulfilment needs के बारे में हम सोचते हैं। तो ये है Maslow's Hierarchy of Human Needs.